बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सेकंड लेक्चर कर रहे हैं जी फैक्टराइजेशन का। पहले पांच क्वेश्चन एक्सरसाइज 4.1 के लास्ट लेक्चर में कर चुके हैं। आज हम क्वेश्चन नंबर सिक्स से स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा है जी, हमने सॉल्व करनी है equation x over x plus one plus x plus one over x equal to five by two, where x is not equal to minus one और x is not equal to zero, solve by factorization. जो आ, साथ एक एक्स्ट्रा कंडीशन दी हुई है x is not equal to minus one comma zero, ये इसलिए दी हुई है ताकि डिनोमिनेटर के अंदर ज़ीरो ना बने। अगर x की जगह माइनस वन डाल देते हैं तो minus one plus one zero हो जाएगा, और जब भी किसी फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर के अंदर ज़ीरो आ जाए तो वहाँ पे सिंगुलैरिटी अराइज हो जाती है। इन अदर वर्ड्स आपके पास इन्फिनिटी आ जाता है। इसी तरह जब x की वैल्यू ज़ीरो रखी जाएगी तो ये वाला जो आपके पास फ्रैक्शन है ये इन्फिनिटी बन जाएगा। तो इसलिए साथ उन्होंने क्वेश्चन में मेंशन किया हुआ है कि x की वैल्यू किसी भी सूरत में माइनस वन और ज़ीरो नहीं हो सकती। चलते हैं क्वेश्चन के सोल्यूशन की तरफ। देखें हमारे पास क्वेश्चन है जी x over x plus one plus x plus one over x equal to five by two. तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है जी? सबसे पहले मैंने इसका डिनोमिनेटर ख़त्म करना है। डिनोमिनेटर ख़त्म करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इन तीनों टर्म्स का जो है एलसीएम लेना पड़ेगा। तो अगर इन तीनों टर्म्स का एलसीएम लें तो वो आता है two x into x plus one. तो मैं पूरे की पूरी इक्वेशन को two x into x plus one से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। जब पहला factor two x into x plus one से मल्टीप्लाई होगा तो ये एक्स प्लस वन इस एक्स प्लस वन से कैंसिल हो जाएगा। सिमिलरली ये एक्स जो है वो इससे कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास यहाँ पे बनेगा two x into x two x square, और यहाँ पे हमारे पास आएगा two x plus one into x plus one. यहाँ पे ये टू जो है इस टू से कैंसिल होगा तो हमारे पास रह जाएगा five x into x plus one. इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लें। आगे हमारे पास सिंप्लीफिकेशन हुई है, हमने x प्लस वन को x प्लस वन से मल्टीप्लाई किया है और फिर टू को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमारे पास ये बन गया two x square plus four x plus two. Two x square plus two x square four x square हो गया, फोर एक्स एज इट इज़ और ये टू एज इट इज़, इधर five x square as it is और यहाँ से फाइव एक्स एज इट इज़। तो अब ये सारी टर्म्स जो हैं, ये जितनी भी टर्म्स हैं, इनको उठा के मैं दूसरी साइड पे ले आता हूँ। तो five x square as it is, जब ये फोर एक्स स्क्वायर उधर जाएगा तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर बन जाएगा। ये five x as it is, जब ये फोर एक्स दूसरी साइड पे गया तो माइनस फोर एक्स आ गया, और जब ये प्लस टू उधर गया तो माइनस टू आ गया, और इस साइड भी क्या रह गया आपके पास ज़ीरो। हमने उनको साइड चेंज करके इस तरह लिख लिया।
मज़ीद इसको सिंप्लीफाई करते हैं जी। Five x square minus four x square क्या रहेगा आपके पास? X square, five x minus four x x और ये minus two equal to zero. अब यहाँ पे हमने करनी है फैक्टराइजेशन। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर के साथ वन है और ये माइनस टू है, तो हमने इस एक्स को ऐसे ब्रेक करना है कि इसकी जो दो टर्म्स हैं उनका प्रोडक्ट आपके पास माइनस टू एक्स स्क्वायर है। तो मैं इस एक्स को ब्रेक कर लेता हूँ minus x plus two x की फॉर्म में। यहाँ से आपने एक्स कॉमन लेना है, पीछे रह जाएगा एक्स माइनस वन, यहाँ से टू कॉमन लेंगे, यहाँ पे भी रह जाएगा x minus one equal to zero. Now x minus one इन दोनों में कॉमन है, बाहर निकलेगा, इधर रह जाएगा एक्स और यहाँ पे रह जाएगा plus two equal to zero. दो चीज़ों का प्रोडक्ट ज़ीरो है, या फर्स्ट वैल्यू ज़ीरो होगी या आपके पास सेकेंड वैल्यू ज़ीरो होगी। तो यहाँ से x की वैल्यू हमारे पास आ गई वन और यहाँ से x की वैल्यू आ गई माइनस टू, तो हमारा सोल्यूशन सेट आ गया one minus two. Next question है जी, हमने सॉल्व करना है one over x plus one plus two over x plus two, seven over x plus five और साथ कंडीशन दी हुई है x is not equal to minus one minus two minus five. Reason वही है कि अगर x की वैल्यू माइनस वन डालेंगे तो ये ज़ीरो बनेगा और ओवरऑल इन्फिनिटी बन जाएगा, अगर माइनस टू डालेंगे तो ये ज़ीरो और माइनस फाइव डालेंगे तो ये ज़ीरो। तो ये किसी भी सूरत में डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं होने चाहिए। सॉल्व करते हैं क्वेश्चन। सेम वही स्टेप्स हैं जो पिछले क्वेश्चन में हमने किए थे। क्या करना है, हमने डिनोमिनेटर को ख़त्म करना है। डिनोमिनेटर को ख़त्म करने के लिए इन तीनों टर्म्स का हम एलसीएम लेंगे, वो हमारे पास बना x plus one, x plus two, x plus five. हम पूरी की पूरी इक्वेशन को इन तीनों से मल्टीप्लाई कर देंगे। जब ये फर्स्ट टर्म मल्टीप्लाई होगी इनसे तो x plus one, x plus one से कैंसिल हो जाएगा, इधर x plus two, x plus two से कैंसिल होगा, इधर x plus five, x plus five से कैंसिल हो जाएगा। तो x plus two, x plus five रह गया, यहाँ पे x plus one, x plus five रह गया और यहाँ पे इक्वल की दूसरी साइड पे x plus one, x plus two और ये सेवन रह गया। हमने इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई किया, इस तरीके से इनको मल्टीप्लाई किया, इनको मल्टीप्लाई किया, सिंप्लीफिकेशन की। सिंप्लीफिकेशन करने के बाद सारी टर्म्स को हम नेक्स्ट स्टेप में एक साइड पे ले आएंगे। अब ये जितनी भी टर्म्स थी ये वाली, इन सब को हम उठा के इस साइड पे ले आए, इन सारी टर्म्स को। तो हमारे पास बन गया four x square plus two x minus six equal to zero. इसमें से हमने टू कॉमन ले लिया क्योंकि टू सारी टर्म्स में है, वो कॉमन लेके हम दूसरी साइड पे उसको डिवाइड कर देंगे।
तो ये टू उधर जाके डिवाइड हो जाएगा तो आपके पास रह गया two x square plus x minus three. अब टू और थ्री को मल्टीप्लाई करें माइनस थ्री को तो आपके पास माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर आता है। तो आपने इस एक्स को ब्रेक करना है ऐसी दो टर्म्स में जिनका product minus six x square बने। तो वो कौन कौन सी टर्म्स है जी? Minus two x plus three x. तो अब इन दो में देखें टू एक्स कॉमन है, पीछे एक्स माइनस वन रह गया, यहाँ से थ्री कॉमन है, एक्स माइनस वन रह गया और एक्स माइनस वन दोनों में कॉमन है, बाहर निकलेगा, पीछे रह गया two x plus three equal to zero, either first value zero और सेकंड वैल्यू ज़ीरो। यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई वन और यहाँ से अगर आप ऑब्जर्व करें तो टू एक्स आ गया माइनस थ्री और एक्स की वैल्यू आ गई माइनस थ्री बाई टू। तो हमारे पास सोल्यूशन सेट आ गया one minus three by two. Last question है जी हमारा आज के टॉपिक का। आज हमारा बड़ा छोटा सा लेक्चर था। मैंने इसमें कुछ ग्राफ्स इंक्लूड किए हैं इस लेक्चर में ताकि थोड़ा सा आपका Quadratic Equation का इंटरेस्ट बिल्डअप हो। गो के वो जो ग्राफ हैं उसका हमारे जो कंटेंट्स हैं उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन एंट्री टेस्ट वगैरह में वो आपको हेल्प करेंगे। हमारे पास क्वेश्चन है जी a over a x minus one plus b over b x minus one equal to a plus b. साथ कंडीशन दी हुई है x is not equal to one over a one by b. अगर एक्स की जगह यहाँ पे मैं वन ओवर ए डाल देता हूँ तो ए ए से कैंसिल होके वन रह जाएगा और वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा, तो डिनोमिनेटर में किसी भी सूरत में ज़ीरो नहीं होना चाहिए। इसी तरह अगर यहाँ पे वन बाई बी डाल देता हूँ तो ये भी आपका फैक्टर ज़ीरो हो जाएगा। तो उस डिनोमिनेटर को ज़ीरो होने से बचाने के लिए करके साथ कंडीशन दी हुई है कि ये किसी भी सूरत one over a one by b की इक्वल नहीं होने चाहिए। थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन है जी, इसमें कुछ स्टेप्स आपको याद रखने पड़ेंगे। हमने फैक्टराइजेशन के ज़रिए इसको सॉल्व करना है। तो सबसे पहला स्टेप क्या है कि हमने इन दोनों टर्म्स को उठा के इधर लेके आना है। अब ज्वाइन कैसे करनी है टर्म्स, लॉजिक में मैं बताऊंगा कि ऐसे क्यों ज्वाइन करनी है, लेकिन एक स्टेप यहाँ पे आपने याद रखना है कि इस ए वाली टर्म के साथ इस बी को जोड़ना है और इस बी वाली टर्म के साथ इस ए को जोड़ना है। क्यों जोड़ना है वो आगे जाके आपको पता लगेगा। तो ये बनेगा a over a x minus one minus b plus b over b x minus one minus a. अब इन दो टर्म्स का आप एलसीएम लें, इसके नीचे वन है तो इनका एलसीएम आ गया ए एक्स माइनस वन, ये जो ए है ये एज इट इज आ गया, ये बी जो है वो इससे मल्टीप्लाई हो गया b into a x minus one. Similarly इस टर्म के नीचे वन है तो इन दोनों का एलसीएम क्या आ गया बी एक्स माइनस वन, ये बी एज इट इज आ गया और ये ए जो है वो बी एक्स माइनस वन से मल्टीप्लाई हो गया। इसको मजीद हम सिंप्लीफाई करते हैं, a as it is minus b अंदर मल्टीप्लाई हुआ minus a b x minus minus plus b, ये b as it is minus a b x plus a equal to zero.
नाउ हमने ऐसे क्यों टर्म्स कंबाइन की थी, ए वाली के साथ बी और इधर बी वाले के साथ ए, ताकि आपका ये फैक्टर दोनों के अंदर कॉमन आ जाए। अगर आप ऑब्जर्व करें तो ये दोनों में कॉमन है। हमने इसको थोड़ा सा री अरेंज करके लिख लिया है। इसको लिख लिया a plus b minus a b x, इसको भी मैं लिख सकता हूँ a plus b minus a b x. तो ये दोनों में कॉमन है, ये बाहर निकल जाएगा। यहाँ पे क्या रह जाएगा one over a x minus one, यहाँ पे क्या रह जाएगा one over b x minus one equal to zero. तो ये इसकी हो गई जनाब फैक्टराइजेशन, ये इसके फैक्टर्स बन गए, प्रोडक्ट फॉर्म में आ गई चीज़ें। तो आइदर फर्स्ट वैल्यू ज़ीरो और सेकंड वैल्यू ज़ीरो। अब यहाँ पे मिड टर्म ब्रेकिंग नहीं हो रही। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि फैक्टराइजेशन का मतलब मिड टर्म ब्रेकिंग नहीं है, वो सारी डिटेल्स मैंने आपको बताई थी। अगर आपको उसमें कोई इशू है तो आप उस लेक्चर को दोबारा देख सकते हैं। हम इसको मज़ीद थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं इस वाले फैक्टर को जी। इसका एलसीएम ले लिया a x minus one b x minus one, तो ये one b x minus one से मल्टीप्लाई हो गया और ये one a x minus one से मल्टीप्लाई हो गया। अब थोड़ा सा मज़ीद सिंप्लीफाई कर लेते हैं। ये a x plus b x as it is आ गया और ये माइनस वन और ये माइनस वन, ये दोनों मिलके माइनस टू हमारे पास बन गया। और ये जो डिनोमिनेटर था इसको हमने ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया ज़ीरो के साथ। तो ज़ीरो के साथ जब भी कोई चीज़ मल्टीप्लाई होगी तो रिजल्ट ज़ीरो आ जाएगा। नाउ ये दो फैक्टर्स हैं आपके पास, इनका प्रोडक्ट ज़ीरो है, either first value zero either second value zero. तो a plus b minus a b x equal to zero होगा। तो हम इस ए बी एक्स को उठा के उधर ले जाते हैं, तो ए बी एक्स हमारे पास बराबर होगा ए प्लस बी के। हमें तो एक्स फाइंड आउट करना है, तो ये ए बी इधर आके डिवाइड हो जाएगा। सिमिलरली इसको देखें अगर, तो इन दो टर्म्स में एक्स कॉमन है, हम इसको बाहर निकाल लेते हैं और ये माइनस टू जो है इसको उठा के दूसरी साइड पे ले आते हैं। हमने एक्स फाइंड आउट करना है तो ये ए प्लस बी इधर आके डिवाइड हो जाएगा। तो हमारे पास सोल्यूशन सेट बनेगा a plus b over a b two a plus b. अब Quadratic Equation के सोल्यूशन के रिलेटेड हमारे पास कुछ पॉइंट्स हैं। Quadratic Equation की किसी भी सूरत में दो से ज़्यादा रूट एग्जिस्ट नहीं करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो इसके दो रूट्स हो सकते हैं। प्रूफ अगर आप देखना चाहें तो ये दो लिंक हैं, आधा प्रूफ इसके अंदर है और आधा प्रूफ इसके अंदर है। हमारे कोर्स से रिलेटेड नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे लेक्चर में उसको इंक्लूड नहीं किया। अगर कोई अपने इंटरेस्ट के लिए देखना चाहे तो इन दो लिंक्स के ऊपर विजिट करके चेक कर सकता है। इसी चीज़ को अगर हम जनरलाइज करें तो हम कह सकते हैं कोई भी पॉलिनोमियल इक्वेशन जिसकी डिग्री n हो उसके ज़्यादा से ज़्यादा n roots होंगे।
अब हम Quadratic Equation को एक्सप्लोर करते हैं ग्राफिकली। ये आपके कोर्स से रिलेटेड नहीं है, लेकिन इससे आपके कंसेप्ट थोड़े से बिल्डअप हो जाए। ये वेबसाइट है जी, इस पे मैं ए बी सी की वैल्यूज़ चेंज करके आपको बताऊंगा कि ग्राफ कैसे चेंज हो रहा है, तो आप ख़ुद भी इस पे विज़िट करके चेक कर सकते हैं। Quadratic Equation जो हमारे पास स्टैंडर्ड होती है, a x square plus b x plus c equal to zero. अगर हम ए को चेंज करें तो क्या होगा, अगर हम बी को चेंज करें तो क्या इफेक्ट्स आएंगे, और अगर हम सी को चेंज करें तो क्या इफेक्ट्स आएंगे। ए की वैल्यू पॉजिटिव रखेंगे तो क्या होगा, ए की वैल्यू नेगेटिव रखेंगे तो क्या होगा, और अगर हम ए को ज़ीरो कर देंगे तो क्या होगा। ये हमारे पास जी स्टैंडर्ड Quadratic Equation है जी, a x square plus b x plus c is equal to zero. सबसे पहले ये देखें, मैंने ए की वैल्यू को वन रखा है, बी की वैल्यू को ज़ीरो रखा है और सी की वैल्यू को मैंने टू रखा है। तो मेरे पास इक्वेशन बनेगी one x square plus zero x plus two equal to zero. तो ये नीचे इक्वेशन शो हो रही है एक्स स्क्वायर प्लस टू। तो एक्स स्क्वायर प्लस टू का ग्राफ आपके पास इस तरह का बनेगा। सबसे पहले मैं आपको सी को चेंज करके दिखाता हूँ कि सी को चेंज करने से क्या होगा। अगर आप गौर करें तो ये जो ग्राफ टच कर रहा है ये यहाँ पे टू के ऊपर टच कर रहा है, y की वैल्यू टू है। अगर मैं इसको ऊपर लेके जाता जाऊँ, ये मैंने इसको फोर पे लेके गया तो ग्राफ फोर पे चला गया। इसी तरीके से इसको फाइव पे लेके चला जाता हूँ तो आप देखेंगे ग्राफ फाइव पे चला गया। इसी तरह अगर मैं इसको नीचे लेके आता हूँ तो ये माइनस फाइव पे लेके आता हूँ तो ग्राफ माइनस फाइव पे टच करेगा। तो सी को चेंज करने से जस्ट ग्राफ ट्रांसलेट करता है, इसके अलावा उसको ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नाउ हम चेक करते हैं कि ए को चेंज करने से ग्राफ के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है। अगर मैं ए वैल्यू को जो है वन से टू पे लेके जाऊं तो आप देखें जो ग्राफ है वो आपका सुकड़ता जा रहा है। इसी तरह अगर मैं उसको नीचे की तरफ लेके आऊं तो ग्राफ आपका थोड़ा सा फैल रहा है। नाउ आपने ऑब्जर्व करना है जब ए की वैल्यू ज़ीरो होगी तो क्या होगा। ये आप देख रहे हैं ग्राफ आपका जो है वो फैलता जा रहा है, और जब ए की वैल्यू ज़ीरो हुई तो उसने कह दिया it is not a Quadratic Equation, वो तो आपके पास एक स्ट्रेट लाइन बन गई है, तो अब Quadratic Equation नहीं रही। तो जब ए की वैल्यू नेगेटिव हुई तो आपका ग्राफ जो है, आपका जो पैराबोला है वो डाउनवर्ड आना शुरू हो गया। तो ए की नेगेटिव वैल्यू जो है वो डाउनवर्ड पैराबोला बनाएगी और ए की जो पॉजिटिव वैल्यू है वो अपवर्ड पैराबोला बनाएगी। तो ए की वैल्यूज़ का भी आपको पता लग गया कि चेंज होने से क्या फ़र्क पड़ता है। फॉर एग्जांपल ए को मैं ज़ीरो रखता हूँ, ये लीनियर इक्वेशन बन गई हमारे पास, एक स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट कर रही है। नाउ आप देख लें जो b की वैल्यू है उसको चेंज करने से आपका ग्राफ पे क्या चेंजेस आ रहे हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट आज का लेक्चर आपको क्लियर हो गया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम करेंगे कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़।